भोजपुरी सुपरस्टार पवन सिंह के गाने महादेव का दीवाना ने अकेले ही सभी के नाक में दम किया हुआ है। जी हाँ, गाना 25 मिलियन पहुंच गया है। बहुत बड़ी बात है कि दो वीक में पवन सिंह का ये गाना सभी के बीच इतना ज़्यादा धमाल मचाया हुआ है कि पिछली सावन में रिलीज़ हुआ पवन सिंह का गाना हरी हरी चूड़िया भी इससे पीछे चला गया है। जी हाँ, एक साल में उसे 28 मिलियन व्यूज़ मिले हैं, लेकिन इस गाने को 25 मिलियन, यानी पवन के गाने को पवन का गाना ही जल्द पछाड़ देगा। पिछले बार ये गाना बहुत ही ज़बरदस्त हिट रहा था और इस बार महादेव का दीवाना हूँ। जी हाँ, अभी सावन ख़त्म होने में पूरा एक हफ्ता बाकी है। महादेव के दीवानों पर तो पवन सिंह की धुन इस कदर चढ़ी है कि वो उतरने का नाम नहीं ले रही है और शायद उतरेगी भी नहीं। वैसे अभी तक बोल बम के जितने भी गाने आए हैं, जितने भी स्टार्स के आए हैं, सभी पानी भरते नज़र आ रहे हैं पवन सिंह के इस गाने के सामने। जी हाँ, 25 मिलियन व्यूज़ क्रॉस कर चुका है और ढाई लाख से भी ज़्यादा इसे लाइक्स मिल चुके हैं। वैसे जो लोग ये आरोप लगाते हैं पवन सिंह पर कि पवन सिंह अपने व्यूज़ को ख़रीदते हैं, उनके लिए वो ऐड लगवाते हैं, तो भाई ये खबर उन्हीं के लिए है, क्योंकि इस कदर इस समय महादेव की धूम है, आगे हर कोई बिल्कुल फीका लग रहा है। वैसे आगे पवन का और भी हंगामा जारी रहेगा, यहीं पर वो रुकने वाले नहीं हैं। फिर वो चाहे राजस्थानी घाघरा हो या फिर एक लोकगीत जिसे वो पायल देव और अखिलेश कश्यप के साथ ला रहे हैं, और या फिर पवन सिंह का एक और धमाका। जी हाँ, सुनने में आया है कि पवन सिंह एक और गाना लेकर आ रहे हैं। ये गाने रिलीज़ हो जाने के बाद, ये गाना बहुत पहले भी रिकॉर्ड हो चुका था। इस गाने के बारे में हमारे पास बस इतनी ही इन्फॉर्मेशन है कि एक बहुत ही अच्छा सैड सॉन्ग है। खैर, वैसे भी बता दें कि पवन के सैड सॉन्ग हो या डांसिंग नंबर हो या फिर हो रोमांटिक नंबर, सभी को फैंस हाथों हाथ लेते हैं और इस बार भी पवन ने कुछ ऐसा ही कर दिखाया है। कहाँ तो लोगों ने सोचा था कि इस बार खेसारी लाल यादव के गानों ही धूम मचाएंगे, चाहे वो भतीजवा कमाई देवघर जाए होगा या फिर बाबा खेले पबजी होगा, कोई ना कोई गाना तो चलेगा, क्योंकि आप सभी को पता है कि पवन के जितने भी गाने रिलीज़ हुए हैं उससे दुगुना तिगुना गाना खेसारी लाल यादव ने रिलीज़ किया है। लेकिन इस बार मानना पड़ेगा पवन की ही डंका बज रही है, कोई नहीं है टक्कर में, आप ये पवन के फैंस कह सकते हैं। भोजपुरी जगत की हॉट और मसालेदार गॉसिप के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलें।